और एक नई वीडियो में फिर एक बार स्वागत है गेमिंग लेंसिन के चैनल पर तो सबसे पहले तो हैपी नीवर में आप सबको विश्का न चाहूंगा क्योंकि मेरी अगली वीडियो आएगी तब तक 31st हो चुका रहेगा तो आज के इस वीडियो में मैं लाया हूँ एक न आपको यह वेबसाइट बताता हो जहां से इसको डाउनलोड कर सकते हो अगर आपको डाउनलोड करना है तो इस वेबसाइट पर आने के आपको नीचे स्क्रोल करके आ जाना है और फिर यहां पर देख सकते हो आपको वर्जिन जिसके लिए काम करेगा 1.17 है जो कि मैं पर दिसका और आटीकल करने के बाद यहां पर एक्सेट साइन पर क्लिक कर देना फिर थोड़ा रूख ना फिर से एक और बाद क्लिक करना और कंटीनु तू आल ट्रेट्स विजिबल जो कि अपना रीसोस पैक है उस पर क्लिक कर देना और आप यहां पर पहुंच जाओग फिर इस फाइल को यहासी कर लेना डाउनलोड फाइल के डाउनलोड होने के बाद आपको इसके डाउनलोड फोल्डर में जाना है जएड आर्चिवर में फिर इस फाइल पर होल्ड करना है फिर कट करना है फिर डिवाइस मेमरी में जाना है गेम्स में जाना है और कॉम.mojang म आप इसको paste कर देना फिर उसपे क्लिक करो और extract here कर देना फिर minecraft open कर लो जिसमें world में खेलना है उसके resource pack में जाना और इसको activate कर देना फिर activate करने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि यह work कैसे करता है तो सबसे पहले तो मैं एक village में आप आ चुका हूँ फिर एक village यहाँ पर ढूंदते और उसके मैं आपको trades दिखाता हूँ जो कि आप normally सारे trades नहीं देख सकते हैं बट इस resource pack यह से आप सारे trades देख सकते हो जो कि अभी भी lock है तो यही है यह resource pack यह से काम करता है मैं अभी आपको और दो तिन विलेजर के trades दिखाता हूँ यह देखो बुचर है इसके भी सारे trades unlock हो चुके हैं और यह साइड में farmer है अरे रुख जा इसके भी trades देख सकते हो आप सामने सारे के सारे unlock हो चुके हैं तो यही था यह resource pack और अभी मैं एक और worker दिखाता हूँ आपको यह आर्मरर बना देते इसको और यह देख लो इसके भी सारे trades unlock हो चुके हैं मतलब दिखाई दे रहे हैं अनलोक तो हमें करने प पसंद आती हो तो लाइक करना जिससे मुझे पाता चले की वीडियो आपको पसंद आई अच्छी लगी तो दोस्तों के सारे शेयर कर सकते हो बाकी मैं चलता हूँ अगली वीडियो में मिलते आप अपना ध्यान रखना